श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि गणेश चतुर्थी उत्सव क्यों मनाया जाता है? क्यों इतने हर्षोल्लास के साथ गणपति बप्पा को घर पर लाते हैं और 10 दिन तक उनकी सेवा पूजा अर्चना करते हैं? इसके पीछे क्या महत्व है, क्या कारण है, चलिए आज जानते हैं। गणेश उत्सव जो होता है उसका जो महत्व होता है वो कितना रहता है और जब गणेश जी को हम अपने घर में विराजित करते हैं तो हमें क्या फल प्राप्त होता है, चलिए संक्षिप्त में जान लेते हैं। दोस्तों, गणेश चतुर्थी क्यों मनाते हैं? देखिए, गणेश भगवान हमारे जीवन में बुद्धि, समृद्धि और सुख लाने के लिए जाने जाते हैं। विघ्नहर्ता जो हमारे जीवन की बाधाओं को दूर करते हैं, उनकी पूजा करने से हमें ज्ञान, सुख और समृद्धि मिलती है। दोस्तों, अब यहाँ पर थोड़ी सी एक कहानी है जो मैं आपके साथ साझा कर रही हूँ। सनातन हिंदू धर्म में गणेश चतुर्थी के त्यौहार का खास महत्व है। इस विशेष त्यौहार को भगवान श्री गणेश के जन्म उत्सव के रूप में मनाया जाता है। ज्ञान और बुद्धि के देवता श्री गणेश जी का प्राकट्य भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को हुआ, लेकिन ये त्यौहार अगले 10 दिनों तक क्यों मनाया जाता है उसकी भी जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि महर्षि वेद व्यास जी ने भगवान श्री गणेश से महाभारत ग्रंथ लिखने का आग्रह किया था। भगवान गणेश ने बिना रुके लगातार 10 दिनों तक अपने दांत के कलम बनाकर महाभारत लिखी। इस दौरान लगभग एक ही स्थान पर लेखन करने की वजह से गणेश जी के शरीर पर धूल और मिट्टी जमा हो गई और 10वें दिन गणेश जी ने सरस्वती नदी में स्नान करके अपने शरीर की जमी हुई धूल और मिट्टी को साफ किया। तब से गणेश उत्सव जो है 10वें दिन भगवान गणेश की मूर्ति का विसर्जन किया जाता है। एक अन्य मान्यता के अनुसार इस दिन 10 दिनों के दौरान भगवान गणेश पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं, जहां उनके भक्त उनका स्वागत करते हैं और उन्हें अपने घर सेवा के लिए आमंत्रित करते हैं। इस दौरान घरों की सार्वजनिक स्थानों पर उनकी प्रतिमा स्थापित की जाती है। यह त्यौहार 10वें दिन यानी अनंत चतुर्दशी को समाप्त होता है। भगवान गणेश की मूर्ति का विसर्जन किया जाता है और भक्त उन्हें विदाई देते हैं और अगले साल आने के लिए वचन मांगते हैं। दोस्तों, यहाँ पर जानते हैं कि भगवान श्री गणेश का जन्म कैसे हुआ। भगवान श्री गणेश का जन्म माता पार्वती के शरीर के मैल से हुआ, यानी कि माता का जो उपटन था उससे हुआ। माता ने मूर्ति में प्राण फूंक दिए और विनायक को अपने कक्ष की सुरक्षा का दायित्व सौंपा। जब देवी पार्वती के पति यानी भगवान शिव ने कक्ष में प्रवेश करने का प्रयास किया तो शिव की पहचान से अनजान बाल गणेश ने उनका रास्ता रोक दिया। इस पर भगवान शिव क्रोधित हो गए और गणेश का सिर काट दिया। दुखी माँ ने भगवान शिव से अपने बेटे को वापस जीवित करने का अनुरोध किया। तब भगवान शिव ने गणेश जी के सिर के स्थान पर एक हाथी का सिर लगाया और उन्हें नया जीवन मिल गया। दोस्तों, ये तो हो गई हमारे दोस्तों यहाँ पर गणेश चतुर्थी के दिन हम चांद क्यों नहीं देखते हैं वो भी जानकारी प्राप्त करते हैं। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गणेश चतुर्थी को पार्वती नंदन भगवान गणेश का प्राकट्य हुआ। इस दिन चंद्र दर्शन को रोक लगाती है। इस तिथि को विनायक चतुर्थी, गणेश चौथ भी कहते हैं। मान्यता है कि गणेश चतुर्थी के दिन चंद्र दर्शन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस दिन चंद्र दर्शन करने से मिथ्या दोष या फिर झूठा कलंक लगता है। इस दिन चांद देखने वाले व्यक्ति पर चोरी का आरोप भी लगता है। एक पौराणिक कथा है, उसके अनुसार एक बार भगवान कृष्ण ने भाद्रपद भादों के महीने में भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन चंद्रमा देख लिया था। इसके बाद उन पर उनके ऊपर जामत की मणि चोरी करने का झूठा आरोप लगा था। इससे भगवान श्री कृष्ण बहुत दुखी हुए थे। इस पर नारद श्री जो थे, नारद ऋषि ने उन्हें बताया कि भगवान आपने भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन चंद्रमा को देखा था, उसी वजह से आपको मिथ्या दोष का श्राप लगा है। देवर्षि नारद ने उन्हें इससे पीछे की गणेश जी की कथा भी सुनाई थी। दोस्तों, ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी है जरूर से बताइएगा। आगे की जो कहानी है, नारद ने भगवान कृष्ण को बताया कि प्राचीन काल में भगवान गणेश ने चंद्रदेव को श्राप दिया था कि जो व्यक्ति भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मेरे दर्शन करेगा, यानी कि चंद्र के दर्शन करेगा, मिथ्या दोष से अभिशापित हो जाएगा और वह समाज में चोरी के झूठे आरोपों से कलंकित हो जाएगा। नारद ऋषि के परामर्श पर भगवान कृष्ण ने मिथ्या दोष से मुक्ति के लिए गणेश चतुर्थी के व्रत किए और मिथ्या दोष से मुक्त हुए। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें और कमेंट सेक्शन में जय श्री अवश्य लिखें। मिलते हैं किसी विशेष वीडियो की जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय श्री गणेशा, हर हर महादेव।